नमस्कार, मैं हूं शिवी अग्रवाल और आप सभी देख रहे हैं JT News. मशहूर एंकर Chitra Tripathi को भला कौन नहीं जानता। वो आज तक की काफ़ी फेमस एंकर रह चुकी हैं, आज तक से उन्होंने काफ़ी नाम कमाया है, लेकिन अब उन्होंने दोबारा ABP news ज्वाइन कर लिया है एज अ सीनियर एडिटर। जी हाँ, काफ़ी अच्छे पैकेज पे वो दोबारा ABP न्यूज़ में पहुंच चुकी हैं। मैं दोबारा इसलिए कह रही हूँ कि आज तक के पहले वो ABP न्यूज़ में ही काम करती थी, उसके बाद अब वो दोबारा ABP न्यूज़ ज्वाइन कर चुकी हैं। तो उनके एक दोस्त हैं जो उनकी जर्नी के बारे में बताते हैं कि उन्होंने किस तरीके से इतनी अच्छी जर्नी तय की, इतनी मेहनत करके वो इतनी आगे बढ़ी। तो आइए जानते हैं उनकी जर्नी के बारे में। 18 सितंबर 2007 को मैंने न्यूज़ चैनल 24 ज्वाइन किया था। मुझसे पहले कई लोग वहां आ चुके थे, कुछ पुराने साथी थे, कुछ नए साथी थे, उनसे परिचय हुआ। न्यूज़ रूम में मैंने देखा कि खूबसूरत सी लड़की सिर झुकाए कुछ पढ़ रही थी। अगले दिन जब मैं दफ्तर आया तो वो लड़की फिर से कुछ पढ़ते नजर आ रही थी। सीट पर से उठी, नमस्कार किया, बोली, सर मैं Chitra Tripathi. Chitra Tripathi, मैं भी गोरखपुर से हूँ। जी हाँ, विमलेश शुक्ला जी ने ऐसा कहा, आप भी यहाँ आ रहे हैं। यहाँ से परिचय हमारा शुरू हुआ। मैं गोल्ड मेडलिस्ट रही हूँ। बात होती है तो बोलती है मैं गोल्ड मेडलिस्ट रही। परिवार में लड़कियों को आगे जाने की कोई इतिहास नहीं था, पत्रकारिता से कोई करीबी नाता नहीं था। पढ़ाई के साथ उन्हें मौका मिला गोरखपुर के एक केवल चैनल पर सत्या के काम करने का। जी हाँ, एक दिन में एंकरिंग में शायद तीन सौ रुपये मिलते थे। फिर ईटीवी यूपी के उत्तराखंड और सिलेक्शन हुआ, पाँच हज़ार रुपये की तनख्वाह थी। फिर वहाँ काम करने के बाद न्यूज़ 24 में सोलह हज़ार रुपये की तनख्वाह में मैंने ज्वाइन किया। आज चित्रा शायद देश की सबसे ज़्यादा तनख्वाह पाने वाली महिला एंकरों में से एक हैं। वहाँ बेटियां नाम से उसका शो शुरू हुआ। चैनल में ज़्यादा से ज़्यादा चित्रा को शो की पहचान मिली। पत्रकारिता जगत में सबसे प्रतिष्ठित रामनाथ गोयनका से अवार्ड मिला। उसके बाद ABP न्यूज़ में चित्रा ने स्टूडियो में एंकरिंग और न्यूज़ रूम से बाहर रिपोर्टिंग में अपनी धाक जमाई। जब आज तक में उन्हें मौका मिला तो फिर से वो शोहरत की बुलंदी पर पहुंच गई। जी हम आज तक में उनका काम देख चुके हैं। जैसे ही उन्होंने आज तक ज्वाइन किया था तो वो इंडिया के अंदर काफ़ी ज़्यादा फेमस हो गई थी। आज तक से उन्हें काफ़ी फेम मिला था। उनकी मेहनत, लगन बदौलत से उन्हें आज तक की प्रतिष्ठित चेयरमैन अवार्ड भी मिला था। आज तक के चैनल हेड सुप्रिया प्रसाद ने बुलेट रिपोर्टर भी शुरू किया था। ये मौका उन्होंने चित्रा को दिया। चित्रा को बुलेट चली तो लड़कियों के लिए बुलेट का ब्रांड एम्बेसडर बन गई। लड़कियों में बुलेट चलाने का पैशन हो गया। उसी की तर्ज पर दूसरे चैनल्स ने बाइक और स्कूटी पे लड़कियों को चुनावी कवरेज करने के लिए उतारा था। आपको पता है Chitra Tripathi बुलेट पे नजर आई थी। चित्रा दूसरी पीढ़ी की एंकर्स में से फिलहाल टॉप थ्री में है। कामयाबी की सीढ़ियों में काफ़ी तेज बढ़ रही हैं। इसी वजह से कई बार समीक्षकों की ईर्ष्या का पात्र भी बनना पड़ता है। कई एंकर्स उनके साथ एंकरिंग नहीं करना चाहती, लेकिन उनकी मेहनत और लगन पर हर कोई कायल है। अभी कुछ ही दिन पहले एक महिला एंकर से बात हो रही जो चित्रा को बहुत पसंद नहीं करती। मैं ये बात जानता हूँ, लेकिन उन्होंने कहा कि सर चित्रा बहुत मेहनती हैं, करियर को लेकर बहुत ही गंभीर हैं, किसी भी मोर्चे पर वो कभी भी जाने के लिए तैयार रहती हैं।
महिला एंकर्स के साथ एटीट्यूड का एक ऐसा रिश्ता जिसे अमूमन उसे अलग नहीं किया जा सकता। चित्रा में कोई भी एटीट्यूड नहीं है, कुछ भी गलत होता है तो वो माफ़ी मांगने में देर नहीं लगाती। कामयाबी ने आज उनका दिमाग खराब नहीं किया जो बाकी एंकर्स का हो जाता है। आज वो ज़मीन से जुड़ी हुई हैं, पॉजिटिव हैं और नेगेटिव चीज़ों को नज़रअंदाज करती हैं। कोई ज़िद नहीं है, किसी भी तरीके की कोई बड़ी अपेक्षा नहीं है, कोई शर्त नहीं है, किसी भी तरह की कोई शिकायत नहीं है। वो चुनौतियों को लेती हैं और उन कामयाबी का अंजाम तक पहुंचाती हैं। आज से अपने शो में पहले विषय को पूरा अध्ययन करती हैं, रिसर्च तैयार करती हैं। नई पीढ़ी के लड़कियों के लिए ये एक सीख है कि अगर मेहनत और लगन पूरे मन से की जाए तो कामयाबी दूर नहीं। Chitra Tripathi की ये जर्नी बहुत सी लड़कियों के लिए मिसाल है कि किस तरीके से अपनी जर्नी तय करके उस मुकाम तक पहुंच सकती है। आज महिला एंकर होना आसान बात नहीं है, हम सभी जानते हैं कि किस किस चीज़ का सामना करना पड़ता है, लेकिन इसके बाद भी चित्रा आज एंकर के तौर पर अपनी धाक जमाए हुए हैं। चित्रा को नए चैनल में ज्वाइन करने की शुभकामनाएं। आपको Chitra Tripathi कैसी लगती हैं एज एंकर, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और बाकी खबरों के लिए जुड़े रहें हमारे चैनल JT News के साथ। धन्यवाद।